जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे द्विघात समीकरण। तो चलिए पहला समीकरण देखते हैं। पहला समीकरण है हमारा x square minus two x minus eight. तो सबसे पहला स्टेप है हमारा आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर को गुणा करना। ये हमने गुणा किया, ठीक है। गुणा करने के बाद हमें उसका लेना है एलसीएम। दो चौक आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो, ठीक है। अब हमें इस बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर तो आठ आए और प्लस या माइनस करने पर हमारा टू आए। तो ऐसे दो नंबर हमें मिलते हैं चार और दो। देखिए इस एलसीएम से देखिए, दो दूनी चार और दो का दो, ठीक है। तो चार दूनी आठ और चार में से दो गए तो दो। अब आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, देखिए जो हमारा बड़ा नंबर है उसका निशान हमेशा यहाँ से होगा, ठीक है। अब इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन है? चार है, इसलिए माइनस चार एक्स। देखिए इस नंबर, इस निशान को आप ध्यान से देखिए, जो हमारा इन दोनों में बड़ा नंबर है उसका निशान हमेशा ये होगा, यानी कि यदि माइनस है तो बड़े नंबर का निशान माइनस, ठीक है। तो ये हमारे दो हमारे गुणनखंड हो गए। अब इसमें से हम x को कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा x माइनस फोर। यहाँ पे हम प्लस टू को कॉमन लेंगे तो आ जाएगा x माइनस फोर। इस तरह से हमारा ये x प्लस टू और x माइनस फोर, हमारा ये क्वेश्चन यहाँ ख़त्म हुआ। एक दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए पहले और आखिरी नंबर का गुणा, तो ये हो गया चार एकम चार, चार का एलसीएम, दो दूनी चार, दो एकम दो, ओके। अब हमें बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर तो चार आए, ठीक है, और प्लस या माइनस करने पर भी चार आए। तो क्या करेंगे हम, हमने जो एलसीएम लिया है देखिए दो प्लस दो चार, ठीक है, और दो दूनी चार, तो हमारे जो दो नंबर हमको मिले वो हमें मिले दो और दो, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं, समीकरण को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। फोर माइनस टू एस और minus two s plus one, यहाँ से दो एस कॉमन लिया तो टू एस माइनस वन, यहाँ से माइनस वन कॉमन लिया तो टू एस माइनस वन, तो इस तरह से two s minus one, two s minus one हमारा इसका आंसर हो जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए पहले नंबर और आखिरी नंबर को हमें करना है गुणा, छः तिया अट्ठारह, उसके बाद अट्ठारह का लेना है एलसीएम, ठीक है। टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री। अब हमें बीच वाले नंबर के दो ऐसे फैक्टर या टुकड़े या गुणनखंड ढूंढने हैं कि प्लस माइनस करने पर सेवन आए और गुणा करने पर अट्ठारह आए, ठीक है। तो हमें जो नंबर मिले देखो, तीन तिया नौ और दो, क्योंकि नौ दूनी अट्ठारह यानी कि ये आ रहा है आगे पीछे वाले को जो गुणा किया, और नौ में से यदि दो गया माइनस किया तो कितना आया सात। तो हमारे दो नंबर हमको मिल चुके हैं, ठीक है। अब क्या करना है हमें, अब यहाँ आ जाइए समीकरण पे, छः एक्स स्क्वायर, हमेशा इन दोनों में कौन सा बड़ा नंबर है नाइन, तो उसका निशान हमेशा यहाँ से होगा, यानी कि जो यहाँ निशान है वही हमारे बड़े नंबर का निशान होगा। ओके, तो टू एक्स माइनस थ्री, अब इन दोनों में से हम तीन कॉमन ले लेंगे, तीन एक्स, ठीक है, दो एक्स माइनस थ्री, और पीछे भी हमारा वही है तो प्लस वन कॉमन ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा आंसर आ चुका है। आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा, but you need practice. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।